बॉलीवुड एक्टर Aamir khan की फिल्म दंगल साल 2016 में रिलीज हुई थी और इसे काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। फिल्म दंगल के एक एक कलाकार की एक्टिंग ने लोगों के दिल को छू लिया। फिल्म दंगल में छोटी बबीता का रोल करने वाली एक्ट्रेस suhani bhatnagar की क्यूटनेस ने लोगों का दिल जीत लिया था। वही suhani bhatnagar अब लोगों को रुलाकर चली गई हैं। suhani bhatnagar का सिर्फ 19 साल की उम्र में निधन हो गया है। suhani bhatnagar के परिवार के लोगों से लेकर उनके तमाम चाहने वालों को इस बात पर यकीन कर पाना मुश्किल हो रहा है कि वह अब इस दुनिया में नहीं हैं। suhani bhatnagar के निधन पर Aamir Khan प्रोडक्शन की तरफ दुख व्यक्त करते हुए एक ट्वीट किया गया है। suhani bhatnagar के निधन पर Aamir Khan प्रोडक्शन की तरफ से शोक जताया गया है। Aamir Khan प्रोडक्शन के ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करते हुए लिखा गया है, हमें अपनी सुहानी के निधन के बारे में सुनकर बहुत दुख हुआ है। उनकी मां पूजा जी और पूरे परिवार के प्रति हमारी दिल से संवेदनाएं हैं। इतनी प्रतिभाशाली यंग लड़की, ऐसी टीम प्लेयर सुहानी के बिना दंगल अधूरा होता। सुहानी, तुम हमेशा हमारे दिलों में सितारा बनकर रहोगी। भगवान आपकी आत्मा को शांति दें। इस तरह से Aamir khan अपनी कोस्टार suhani bhatnagar के काफी दुखी हैं। बताया जा रहा है कि suhani bhatnagar का कुछ समय पहले एक्सीडेंट हो गया था और उनका पैर फ्रैक्चर हो गया। इसके बाद suhani bhatnagar के पैर के फ्रैक्चर का इलाज कराया गया और इस दौरान उन्होंने जो दवाइयां ली जिससे उन्हें साइड इफेक्ट होने लगे। suhani bhatnagar की बॉडी में फ्लूइड बनने लगा जिसकी वजह से उनकी मौत हो गई। बताते चलें कि suhani bhatnagar काफी समय से दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती थीं। suhani bhatnagar का शनिवार को फरीदाबाद में अंतिम संस्कार किया जाएगा। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।